27 महीने बाद पाकिस्तान की जिल से छूट कर घर पहुँचा मरायन जिले का युवत पतनी और बच्चों का रो रोकर था बुरा हाल आपको बता दे कि ब्रिजवंगन थाना छेतर के ग्राम सवा बरगाँ पुर्टोलास राम फल जोत निवासी उमेश निज़ाद लगवा 27 महीनों से पकिस्तानी कराची की जिल में बन था जो बीते दो मही को कराची की मालिर जिल में रिया होकर अटारी बाखा पार्टर के रास्ते अपने वतन भारत पहुंचे गवर तलब है कि उमेश गुजरात में मचली पकड़ने आकाम करता था इस दोरान उसकी बोर्ट अंजाने में पकिस्तानी सीमा में चली गए थी जिसके बाद उसे पकिस्तानी आर्मी ने पकड़ कर जिल में बंद कर दिया था उसके बाद मच्वारे उमेश की पतनी ने कई बार मराएं डियम गुरक्फिल मंदिर पहुंच अपनी अर्धी लगाई और 27 महीनों तक पकिस्तान जिल में रहने के बाद भारत सरकार के सायोग से पकिस्तान जिल से रियार कर दिया गया है हम गुजरात में मच्षी मामने आया जो हम आप से पकड़े गए है किस ने पकड़ा आपको पाकिस्तानी ने भी ने पकड़ा है और उसके बाद में पेर हुआ से हंको लेके गए कराची अभी हंको तीन-उन साल हो गए है तक ही जाकर छोड़ा किसे लग रहा है भारत वाप 27 महीना आप पाकिस्तान की जील से सजा काट के आ रहे हैं क्यों काट की आ रहा हैं और कैसे आप पाकिस्तान पहुंच गया है वहाँ हम यहां से अपने रोजी रोटी कमाने के लिए गुजरात में गए थे यह हमारा मच्छी मानने का वी मतलव काम था हमारी मसीन खराब हो ग पाकिस्तान की नेवी जब आपको पटर केeral हिसी नेवी तो आप लोगों के साथ पाकिस्तान की नेवी का वहां के जो है प्लाच कहान वोगहार, फोuesta क्राशी में लिए गए अब वानु शुर सिधारन जरी कन्परें, पर इननुक्ट ऐयेक्व श्रूबू करते हैं. बारे बोड पक्राई थे हम लोग को अच्छा वहाँ जब आप जेल में कैथ थे तो क्या 27 महीनों में कभी आपके घर परिवार से आपकी बात्ची थी या वहाँ की पुलिस थी या वहाँ का सरकार आप लोगों से बात करने के मौका दिया कि आप अपने घर वालों से बात कर अगर पुराना कोई लेटर है ऐसा रजिस्ट्री है जिसके पास है ख़त बेद दे लेकिन ऐसा कोई नहीं था डग खाने तो कितने बंद पढ़ गए तो उसके लिए कोई बात कित नहीं हुआ तब से यह बताई यह पाकिस्तान जेल में रहते हुए आप उहां की कुछ बात खाना देते हैं और उसके बाद में हम इदी जिस सरकार का बहुत हो मतलब वह सुक्रिया करता हूं कि वह लोग को हम लोग को बहुत ख्याल रखता और चुटने के टाइम में हम लोग को पास-पास यह रुपए दिये और कपड़े लट दे दिये मतलब खाने पीने के लिए इदी फाउंडेशन वाला अब तक क्या नाम है आप कहां के रहने वाली मंजी देगी बर्गापूर रामपर्जे यह बताइए जब 27 महीना आपके पती जेल काट के आए हैं आपको कैसा लग रहा है बहुत पुसी हुई हम लोगों को इन 27 महीनों में आपने बरिवार का बह है सत्रीर का व्हुत मुसीबत हम लोगों किस तो उस समय जब आपके पती जील में थे तो जया उस समय आपके ग्राम पर्धान आप या ज़न पुरे सीद्री या ग्राममधी आपकी मदद किये मदद किल्च्ट आइस हैं घरकराइसे चला रहे थी आप तर जने स्फेक्स गय पाकिस्तान के सीमा में घुष गई तो कैसे लापता हुए पानी ओकाम करते थी यह गुजरत में शेट ने बताया कि यह गायब है उसके बाद क्या हुआ कितने दिनों से गायब है और आप लोग ने कहीं तलास किया कुछ परियास किया आज डियम के वहां गई थे आप लोग डियम महराज गई डियम क्या उन्होंने कहा और उन्होंने क्या कहा है और उन्होंने क्या कहा है दिल्ली पहुंचा जाए जाए जाएगा दोस्तों जो भारतियों मच्छवारे थे उसको रिया कहा है पाकिस्तन जेल से तो आज वो अमरिज सर से यहां पर बरोरा लाए गए यहां से वेरावल उसको बाई बस जाहेंगा अब कितने सालों के बाद इन इस वोग इस तीन से चार साल बद रिया कहा है किस सरा प्रोफीजर होते है सर इंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें झाल